दोस्तों नमस्कार, कैसे हो आप सभी। मेरा नाम Dr. Lokesh Bali है। दोस्तों आप भी मेरी तरह अगर PhD करना चाहते हो तो मैं आपको एक ऐसे platform के बारे में आज बताने वाला हूं जो एमएचआरडी और यूजीसी का संयुक्त प्रोजेक्ट है। उसमें आप जान पाओगे कि कैसे आपको टॉपिक लेना है या फिर किस तरीके का टॉपिक आपको सेलेक्ट करना चाहिए, उसका टॉपिक का चैप्टराइजेशन कैसे करते हैं, PhD की theses कैसे बनती है, हमारे PhD का मटेरियल कहाँ से मिलेगा, या फिर कौन-कौन से टॉपिकों पर काम हो चुका है और हमें कौन सा टॉपिक लेना चाहिए, ये हम डिसाइड कैसे करेंगे। इसके लिए मैं एक platform पर लेके चलता हूं आपको। आइए। ओके ओके दोस्तों, हमें गूगल पर लिखना है shodhganga. Shodhganga MHRD, UGC और सीएसआईआर का संयुक्त प्रोजेक्ट है। इसमें ये सभी सब्जेक्टों की theses आपको यहाँ पर मिलेंगी। उनका कैसे उपयोग करना है, हमारी खुद की जो theses बनती है उसमें किस तरह से उपयोग करना है, ये मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। दोस्तों हम जैसे ही वेबसाइट खोलते हैं आपको 2,60,000 theses लिख रखा होगा, यानी कि इस वेबसाइट के ऊपर यूजीसी ने 2,60,000 से भी ज़्यादा theses को pdf रूप में अपलोड कर रखा है। जैसे कि मान लो मेरा ये theses है, मेरे इस theses को और या फिर कन सभी के theses को यहाँ पर अपलोड कर दिया जाता है। और ये अपलोड क्या कब किया जाता है और किस तरह से किया जाता है मैं वीडियो में धीरे धीरे आगे बताता रहूँगा। नीचे बढ़ते हैं आगे और हम बात करते हैं, यहाँ पे ऑल यूनिवर्सिटी लिख रखा है, आप देख लीजिए यहाँ पे, हम इस पर क्लिक कर देते हैं। दोस्तों आपको बहुत सारी स्टेट यूनिवर्सिटी और सेंट्रल यूनिवर्सिटी की लिस्ट यहाँ पर मिल जाएगी। जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी, चाहे गुजरात यूनिवर्सिटी, चाहे मतलब दिल्ली यूनिवर्सिटी, राजस्थान यूनिवर्सिटी, मतलब सभी यूनिवर्सिटी आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। इतनी सारी यूनिवर्सिटीज़ का theses यहाँ पर अपलोडेड हैं, हो रहे हैं या हो चुके हैं या फिर लगातार होते रहते हैं। तभी तो 2,60,000 की संख्या यहाँ पर हुई है दोस्तों। अब इस वेबसाइट का हम हमारे जो theses बनेगा उसमें हम किस तरीके से उपयोग ले सकते हैं, एक बात। दूसरी बात ये है कि इस theses के माध्यम से हम कैसे ये पता लगाएंगे कि कौन-कौन से टॉपिक पर काम हो चुका और कौन-कौन से टॉपिक पर काम नहीं हुआ, या फिर इस theses के इस वेबसाइट के आधार पर ये भी बताएंगे कि आपको रेफरेंस किस तरीके से देने हैं। मैं बहुत सी चीज़ों के बारे में बात करूँगा, थोड़ा वीडियो लंबा हो जाएगा, बट इस वीडियो को लगातार देखो। इस वीडियो को लाइक मत करो, सब्सक्राइब मत करो चैनल को, कोई दिक्कत नहीं है, उससे फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन इस वीडियो को लास्ट तक देखो। ये छात्र हित में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इस वीडियो को देखना। ये मतलब मेरा एज ए आपका बड़ा भाई होने के नाते या फिर सीनियर होने के नाते मैं चाहता हूँ कि जो ये मेरा PhD का जो मेरा खुद का एक्सपीरियंस है या फिर इतने दिन का जो मेरा टीचिंग का एक्सपीरियंस है उसके आधार पर बताना चाहूँगा कि आप ना कुछ कुछ ऐसे वीडियोज़ को ना पूरा देखा करो और ताकि आपको एक संपूर्ण जानकारी मिल सके। अधूरा ज्ञान ना हमेशा अच्छा नहीं रहता है जीवन में। इस वीडियो को हम आगे बढ़ते हैं और दोस्तों आप यहाँ पे सर्च करते हैं, जैसे कोई एक टॉपिक ले लेते हैं, जैसे आप महाराणा प्रताप ले लीजिए, जैसे हमने महाराणा प्रताप सर्च कर लिया है ना, तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा कि महाराणा प्रताप के ऊपर कौन कौन सी PhD अब तक हो चुकी है, कौन कौन सी PhD पर काम हुआ। तो आप यहाँ पर, मैंने महाराणा प्रताप का केवल उदाहरण दिया है, आप यहाँ पर अपने history, geography, economics, commerce, management, या फिर एजुकेशन या कोई भी सब्जेक्ट का आप यहाँ पे उदाहरण ले सकते हो, या फिर साइंस, कोई भी सब्जेक्ट का उदाहरण लेके आप यहाँ पे सर्च कर सकते हो। देखो उन पर इतना Ph.D हुआ है, मैं एक दो उदाहरण और ले लेता हूँ, फिर आपको मैं समझाता हूँ बहुत अच्छी तरीके से। ठीक है दोस्तों, जैसे कि मान लो होम पेज पर चलते हैं हम इसके दोबारा से, और फिर हम जैसे अकबर का ले लेते हैं, अकबर का नहीं, चलो हम अब डायरेक्ट टॉपिक पर बढ़ते हैं आगे। जैसे कि एक जैसे एक और लोगों को ले लेते हैं, हिंदी मीडियम के लोगों के लिए एक भारतेंदु लिख लेते हैं। एक भारतेंदु हरिश्चंद्र, एक मैं आप लोगों को बता दूं, हिंदी साहित्य में बहुत बड़े नाटककार हैं और बहुत बड़े आ, बहुत बड़ा नाम है उनका। उनका हम एक उदाहरण देख लेते हैं और आप इन्हीं से समझने की कोशिश करते हैं। आप अपने सब्जेक्ट के अनुसार कुछ भी सर्च कर सकते हो। मैं हिस्ट्री का हिस्ट्री का नहीं है, हिंदी का उदाहरण लेके चल रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, आपको यहाँ पर दिखना होगा भारतेंदु के नाटकों में धार्मिक, सामाजिक एवं राजनीतिक चेतना, ये लाइन लिखी हुई दिख रही है। ये मतलब छः छः नवंबर 2017 को ये thesis यहाँ पे अपलोड किया है। गाइड का नाम ये है और रिसर्च स्कॉलर है उसका नाम ये है। हम इस पर क्लिक कर देते हैं यहाँ पे और देखते हैं क्या रिजल्ट हमारे सामने आता है, ताकि हम और चीज़ों को बारीकी से समझ सकें। कि ये जो मेरा thesis है इसके बारे में मैंने कई बार आप लोगों को बता दिया वैसे तो, बट आप फिर भी जानना चाहते हो तो मैं और वीडियोज़ बना दूंगा। अच्छा, तो क्या है, सबसे पहले होता है टाइटल। ठीक है, यहाँ पर आपने लिख रखा है कब से इन्होंने Ph.D की थी, सबमिट कब की थी, 2005 में इसको सबमिट किया था, यूनिवर्सिटी का नाम कौन है, एटसेट्रा एटसेट्रा। अब ये काम की नहीं है चीज़, यहाँ है हमारे काम की चीज़ें। इन्होंने किस तरह से चैप्टराइजेशन कर रखा है, ये इनका टाइटल है। जो सबसे कवर पेज होता है अपने, ये हमारी Ph.D का जो कवर पेज होता है उस पर क्या टाइटल होता है वो यहाँ पे लिख रखा है। जैसे हम इस पर एक बार ओपन करके देख लेते हैं, मैं और भी उदाहरण दूंगा आपको, सम, समझाऊंगा, ये वीडियो भला ही लंबा हो जाएगा लेकिन आप समझ के जरूर जाओगे यहाँ से, ये इतना तय है। ठीक है, भारतेंदु के नाटकों में धार्मिक, सामाजिक एवं राजनीतिक चेतना, ये उदय प्रताप पता नहीं ये कोई यूनिवर्सिटी का है, ये आप यहाँ से इसको छोड़ सकते हो। ठीक है दोस्तों, अब इन्होंने किस तरीके से फॉर्मेटिंग कर रखी है, जैसे यहाँ सर्टिफिकेट को देख लेते हैं, इसके बाद सर्टिफिकेट आता है। जैसे कि मैं आपको बता दूं कि ये विद्यार्थी है जो हिंदी साहित्य का है और इसका उदाहरण ले लिया हमने, तो इनका जो प्रमाण पत्र होता है वो हिंदी में होता है। ठीक है, ये हिंदी में लिख रखा है। जैसे मैं मेरा प्रमाण पत्र आप लोगों को दिखा देता हूँ कि मेरा प्रमाण पत्र किस भाषा में है और कैसे लिखा गया है। रुकिए दोस्तों, एक्चुअली thesis में तो एक तो इतना वजन होता है तो दम देख नहीं पाते आप। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे जो मेरा है जो अंग्रेजी में लिखा हुआ है thesis का सर्टिफिकेट अंग्रेजी में है, डिपेंड करता है आपका मीडियम क्या है उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो मेरा अंग्रेजी में है और ये इसका हिंदी में है। तो सर्टिफिकेट में कोई दो चार बातें होती हैं कि इसे शोध कार्य हमारे यहाँ से उन्होंने कंप्लीट कर दिया, यूनिवर्सिटी का नाम वगैरह होता है और वो कुछ नहीं होता है। अब यहाँ पे इन्होंने किस तरह से फॉर्मेटिंग कर रखी है, यानी चैप्टराइजेशन किस तरीके से कर रखा है, एक उदाहरण और लेके समझेंगे एक thesis का, वो अलग सब्जेक्ट का देख लेंगे, चलिए ठीक है।
लेकिन दोस्तों इससे पहले मैं आप सभी लोगों को बताना चाहूंगा कि हमने JNU और DU के मेरे दोस्त हैं, प्रोफेसर मित्र हैं, उनके साथ मिलकर सभी स्टूडेंटों के लिए ऑनलाइन UGC NET के फर्स्ट पेपर की क्लासेज स्टार्ट कर दी हैं। साथ में हम आपको first and second second paper की भी सीरीज आपको प्रोवाइड करवाएंगे। कि अधिक जानकारी के लिए ये वाला वीडियो देख लेना या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो मिल जाएगा, उस वीडियो को देख लेना। इस नंबर पर हमें व्हाट्सएप पर मैसेज करके इसके बारे में सूचित कर दीजिए अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो।
एक बार इसको देख लेते हैं हम थोड़ा सा, तो ओपन हो जा भाई साहब, क्यों लेट कर रहा है।
ठीक है, ओपन हो गया। एक्चुअली बड़ी फाइल होती है, डाउनलोड करने में दिक्कत आता है इनको, तो ये इसलिए थोड़ा टाइम लेता है। जैसे कि ये इनका फर्स्ट चैप्टर हो गया है। अब देखो एक चीज़ें आपको मैं यहाँ से समझा देता हूँ, इसमें इन्होंने बहुत सी चीज़ें लिख रखी हैं और मेरे भी चीज़ें समझ के बाहर हैं, मान लो। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे जैसे मान लो कि हम एक कोई उदाहरण ले लेते हैं कि इन्होंने किस तरीके से चीज़ों को रखा है। चलो एक अगला उनका फॉर्मेट के अलावा इनका चैप्टर फर्स्ट ले लेते हैं या चैप्टर टू ले लेते हैं, इन्होंने चैप्टर टू कैसे लिखा है और आपको अपना चैप्टर किस तरीके से लिखना है ये देख देख लेते हैं। ठीक है, एक है ना कोटेशन होती है कि किस तरीके से हमें कोटेशन देनी है, कोटेशन समझ लेते हैं। अब इसमें अब हम इसमें समझ लेते हैं कोटेशन आपको किस तरीके से देनी होती है। ये हमारे सामने पीडीएफ खुल गया है, मैं इसको थोड़ा जूम कर लेता हूँ। ये ये जूम कर लिया मैंने इसको थोड़ा सा, अरे भाई साहब ज़्यादा जूम हो गया, ठीक है, अरे बड़े भाई ज़्यादा हो गया जूम, ठीक, ओके ओके ओके, ठीक है दोस्तों। अच्छा यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं, मान लो इस पृष्ठों को चलते हैं, आपको ना ये लिख दिख रहा है, देखो जूम करके दिखाता हूँ, मिलिए के बाद में एक लिख रखा है, यानी एक लिख रखा है यहाँ पे, देखो एक लिख रखा है। अब इसका मतलब क्या है, ये जो बातें लिखी हैं उन्होंने यहाँ से लेकर यहाँ तक जो बातें लिखी है इन्वर्टेड कॉमे में, ये जो बातें हैं किसी किताब का रेफरेंस है, और इसने किताब के बारे में कहाँ लिख रखा है, यहाँ पर नहीं लिख रखा है। देखो अलग अलग तरीके होते हैं रेफरेंस देने के, एक तो उसी चैप्टर के उसी पृष्ठ में लिख देते हैं जैसे मैंने लिखा है मेरे रेफरेंस, या फिर कोई कोई विद्यार्थी उसको सबसे लास्ट में लिखता है, तो ये इसके सबसे लास्ट में लिख रखा होगा इसके रेफरेंस। देखो मैं देख लेता हूँ यहाँ पे, अरे रुक जा प्रभु, हाँ ये देख लो, यहाँ पे इन्होंने इस तरीके से रेफरेंस यहाँ पे लिख रखे हैं। चलिए कुछ और उदाहरण देख लेते हैं, दूसरा कोई theses देख लेते हैं समझने के लिए, उसमें और बारीकी से समझ लेते हैं चीज़ों को। रुक जाइए आप, ओके दोस्तों, ये जो theses है इसलिए यहाँ पर डाल दिए जाते हैं ताकि कोई इनको मतलब कॉपी ना कर सके, और इनको अच्छे कार्य में या अच्छे के लिए इनको यहाँ पर लोग पढ़ें और जानें और समझें चीज़ों को, और जो नए बच्चे हैं वो उनको इनको यहाँ से समझ सकें। और इसलिए भी है क्योंकि प्लेगरिज्म ना करें, यानी कि कोई कॉपी कंटेंट ना हो, कहीं से उठाकर कॉपी पेस्ट ना किया हो। तो इसके लिए जैसे जब मैंने PhD की थी तो मुझे मुझे एक सीडी देनी पड़ी थी, जब मैंने सीडी दी थी उन लोगों को, यूनिवर्सिटी को, यूजी यूनिवर्सिटी को, यूनिवर्सिटी उसको यूजीसी में सेंड करती है, यूनिवर्सिटी अपने सिस्टम में उसको अपलोड करती है। और जैसे मेरा theses चेक किया, सभी का theses, आपका theses भी इस तरीके से चेक होगा कि आप में प्लेगरिज्म आपने किया है कि नहीं किया है, तो वो सभी सीडी यहाँ पर वो अपलोड कर देते हैं। तो प्लेगरिज्म क्या होता है, अगर आप इसके बारे में जानना चाहते हो तो नीचे मुझे कमेंट्स करके बताओ, मैं आपको पूरा डिटेल में वीडियो प्लेगरिज्म के ऊपर बनाकर दे दूंगा। दोस्तों आपके कोई भी और भी सवाल जहन में चल रहे हो ना तो कमेंट्स करते चलिए, मैं इस वीडियो के प्रत्येक कमेंट्स का रिप्लाई देने वाला हूँ। या फिर आपका कोई गंभीर कम, समस्या होगी तो उसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा। तो लेकिन कमेंट्स करने में लापरवाही मत करना, अगर एक आदमी को चार कमेंट भी करने पड़े ना तो कमेंट करो। और दोस्तों आप में से कितने दोस्त ऐसे हैं जो मुझसे बहुत मतलब पसंद करते हैं, मुझे मेरे बनाने हुए वीडियोज़ को पसंद करते हैं, लेकिन उन्होंने आज तक कभी कमेंट नहीं किया, वो भी मुझे कमेंट्स करके बताओ। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं कोई और एक उदाहरण, जैसे कि हम कोई और theses सेलेक्ट कर लेते हैं और उसमें बहुत ही बारीकी से चीज़ों को समझ लेते हैं।
अब हम यहाँ पर देख लेते हैं कोई जैसे JNU की कोई thesis ले लेते हैं, क्योंकि जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी की, क्योंकि उस पर उससे आप ज़्यादा अच्छे से समझ पाओगे। जैसे हम दिल्ली यूनिवर्सिटी की ले लेते हैं, चलो दिल्ली दिल्ली यूनिवर्सिटी लिख के हमने सर्च कर दिया। आप यहाँ पे किसी भी तरीके से लिखकर सर्च कर सकते हो, चाहे टीचर का नाम लिख दो या फिर गाइड का नाम लिख दो या जिस भी तरीके से लिखना चाहो सर्च कर लो। तो दिल्ली यूनिवर्सिटी में कितनी सारी PhD, बहुत सारी PhD हुई है, लेकिन हमारे सामने ये उदाहरण आया है, ठीक है। हम यहाँ पर क्लिक करते हैं, ये तेईस दिसंबर 2014 का अपलोड की थी, ठीक है दोस्तों। ये आगे हम बात करते हैं और इन्होंने टाइटल क्या रखा है, मैं आपको उदाहरण देता चलूँगा। ये इन्होंने इस तरीके से टाइटल रखा है, ये दिल्ली यूनिवर्सिटी की PhD है। चलिए इनका चैप्टराइजेशन देख लेते हैं और सर्टिफिकेट देख लेते हैं। ये इनका चैप्टर फर्स्ट है। मैं आपको यहाँ पर एग्जांपल और दे लेता हूँ, ये इंग्लिश मीडियम के दोस्तों के लिए, क्योंकि हिंदी मीडियम में हमने पहले ही चीज़ें बात कर ली थी। आप ये चैप्टर इनका फर्स्ट है, मैं आपको देख बता देता हूँ कि इसमें इन्होंने किस तरीके से उसको रेफरेंस उनका दे रखा है। जो पिछले वीडियो में जो रेफरेंस दिया था उसी तरीके से इन भाई साहब ने भी रेफरेंस दे रखा होगा अपना। देख लेते हैं, आगे बढ़ते हैं और कहाँ पर रेफरेंस है इनके, अगले चैप्टर में देख लेते हैं। इनका चैप्टर फर्स्ट, चैप्टर थ्री देख लेते हैं। तो आप यहाँ से इनको अपने टॉपिक्स के रिलेटेड पढ़ भी सकते हो और लिख भी सकते हो। ये देखो इन्होंने इस तरीके से चीज़ों को यहाँ पर लिख रखा है। हाँ, ये देख लीजिए, यहाँ पर आपको इन्होंने सेकंड नंबर पे यहाँ पे दे रखा है कि जूलॉजी, ये 2000 गेट नंबर इसमें जो इन्होंने एक जर्नल का नाम लिख रखा है उसका इन्होंने रेफरेंस दे रखा है। और ये देखो, आपको अगर मैं जूम करके दिखाऊं, मैं आपको दिखाऊं जूम करके, पर वो इधर उधर हो गया है, मतलब उसी तरीके से आपको रेफरेंस लिखना है। मेरे कुल मिला के बात ऐसी है। अच्छा दोस्तों, ये इन theses को आप किस तरह से उपयोग करते हैं, आप बिंदु पर आ जाते हैं, यहाँ पर ये बिंदुओं पर आ जाते हैं और किस तरीके से इन theses को काम लेते हो। दोस्तों जैसे कि आपने देख लिया इन इन टॉपिक पर काम हुआ है। जैसे कि हमने एक उदाहरण देखा था जिसमें ये, ये जूलॉजी के अलावा उसमें देखा था कि भारतेंदु के कोई ऐसे कोई काम हुआ था। तो आपको क्या है कि उसी से संबंधित कोई काम करना है तो आप वहाँ के रेफरेंस को ले सकते हो। हाँ, पूरा आप कॉपी नहीं कर सकते, लेकिन रेफरेंस को ले सकते हो डायरेक्ट, और रेफरेंस कहाँ से लिया है उसका नाम लिख सकते हो। उसमें क्या है कि आपको बहुत ही ज़्यादा आसानी हो जाएगी आपके PhD को कंप्लीट करने में। तो ये वेबसाइट का बहुत ही ज़्यादा उपयोग है।
दोस्तों मैं आप सभी लोगों को एक बात और बताना चाहूँगा, अगर आप PhD के बारे में या UGC NET की कौन-कौन सी बेस्ट बुक हैं उनके बारे में अगर संपूर्ण जानकारी चाहते हो ना, तो हमारी प्लेलिस्ट को जरूर देखो। देखो मैंने यहाँ पे best book of UGC NET की बेस्ट बुक के बारे में बता रखा है आप लोगों को। इसके अलावा देखो PhD की फुल इन्फॉर्मेशन मैंने बहुत सारे ऐसे वीडियोज़ बना रखे हैं, आप यहाँ पे देख पाओगे, जिसमें आप PhD के जैसे ये मेरी theses वाला वीडियो है जिसमें कैसे आभार प्रकट किया था इस वीडियो में। इसके अलावा आप देख सकते हो मैंने कितने सारे अलग-अलग टॉपिकों पर वीडियोज़ बना रखे हैं PhD के ऊपर, आप इन वीडियोज़ को भी देख सकते हो। साथ ही आप JNU और UGC NET के ऊपर भी मैंने बहुत सारे वीडियोज़ बना रखे हैं, आप इन वीडियोज़ को भी हमारे प्लेलिस्ट को देखकर देख सकते हो ताकि आपकी ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प हो सके।
ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दिया होगा शायद, अब करो या मत करो तुम्हारी मर्जी है, लेकिन मैंने मेरा काम था वीडियो बनाकर आप लोगों को सही तरीके से गाइड करना। आगे भी अगर इसी तरीके वीडियोज आप देखना चाहते हैं, मेरा जो PhD का एक्सपीरियंस है उसको जानना चाहते हैं, या फिर और भी अच्छी सटीक और सच्ची जानकारी चाहते हैं, तो हमारे चैनल के साथ बने रहिए आप। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।